महर्षि, आत्म साक्षात्कार का लक्ष्य क्या है? आत्म साक्षात्कार सर्वोच्च लक्ष्य है तथा यह स्वयं ही चरम उपलब्धि है। मेरा आशय यह है महर्षि कि आत्म साक्षात्कार से क्या लाभ है? तुम आत्म साक्षात्कार की वांछा क्यों करते हो? अपनी वर्तमान अवस्था से ही संतुष्ट क्यों नहीं रहते? कारण स्पष्ट है कि तुम वर्तमान दशा से असंतुष्ट हो। आत्म साक्षात्कार कर लेने पर यह असंतोष समाप्त हो जाएगा। तो महर्षि, ऐसा आत्म साक्षात्कार क्या है जिससे असंतोष का लोप हो जाता है? मैं जगत में स्थित हूं तथा यहां युद्ध की विभीषिकाएं विद्यमान हैं। क्या आत्म साक्षात्कार से इन सब कुंठाओं का निवारण संभव है? क्या तुम जगत में हो अथवा जगत तुम में है? मैं नहीं समझ सकता। निश्चय ही जगत ने मुझे घेर रखा है। तुम जगत तथा उसके घटना चक्र की चर्चा करते हो। यह सब तुम्हारे अपने विचार मात्र हैं। विचारों का स्थान मन है। मन तुम्हारे अंदर है। इस प्रकार जगत की स्थिति तुम्हारे अंदर हुई। मैं समझ नहीं सका। मैं जगत के बारे में नहीं सोचता, तब भी जगत तो रहता ही है। क्या तुम्हारा आशय यह है कि जगत मन से पृथक है तथा मन के अभाव में भी जगत की अवस्थिति संभव है? जी हां, मैं यही सोचता हूं। क्या तुम्हारी गहन सुषुप्ति में भी जगत की अवस्थिति होती है? अवश्य होती है महर्षि। क्या तुम सुषुप्ति में जगत का अनुभव करते हो? नहीं, मैं अनुभव नहीं करता, किंतु जो लोग जाग रहे हैं वे तो अवश्य करते हैं। क्या सुषुप्ति में भी तुम्हें इतना बोध रहता है कि दूसरे अनुभव कर रहे हैं, अथवा अन्य व्यक्तियों के अनुभव का बोध तुम्हें अब हुआ है जागृत अवस्था में? हाँ महर्षि, मेरी जागृत अवस्था में ही हुआ। आशय यह है कि तुम जागृत ज्ञान की बात कर रहे हो, न कि सुषुप्ति के अनुभव की।
तुम्हारे जागृत तथा स्वप्नावस्था के जगत का अस्तित्व तो स्वीकार्य है, क्योंकि ये मन की रचनाएँ हैं। सुषुप्ति में मन अंदर खींच लिया जाता है तथा जगत बीज रूप हो जाता है। यह तुम्हारे जागृत होने पर पुनः स्थूल रूप ग्रहण कर लेता है। अहंकार का उद्भव होकर वह स्वयं को देह रूप मान जगत का अनुभव करने लगता है। इस प्रकार जगत मन की सृष्टि है। तो यह किस प्रकार संभव है? तुम क्या स्वप्न में जगत की सृष्टि नहीं कर लेते? जागृत अवस्था भी चिरकालिक स्वप्नवत है। जागृत तथा स्वप्नानुभव की पृष्ठभूमि में दृष्टा का होना आवश्यक है। यह दृष्टा कौन है? क्या वह देह है? नहीं महर्षि, देह का दृष्टा होना तो संभव नहीं है। तो क्या वह मन है? महर्षि, मन का भी दृष्टा होना संभव नहीं है, किंतु तुम्हारा मन के अभाव में भी अस्तित्व है। वह किस प्रकार है महर्षि? गहन सुषुप्ति में। तो क्या मेरा अस्तित्व है? इसका मुझे भान नहीं होता। यदि तब तुम न रहे होते तो कल के अनुभवों की स्मृति किस प्रकार होती? क्या यह संभव है कि सुषुप्ति में अहम की अविच्छिन्नता भंग हो गई हो? संभव तो है महर्षि। यदि ऐसा हो तो सुषुप्ति का राम श्याम होकर जग सकता है, तब एक व्यक्ति की विशिष्टता किस प्रकार प्रमाणित होगी? मैं नहीं बता सकता। यदि इस तर्क से स्पष्ट नहीं हुआ तो अन्य प्रकार से समझने की चेष्टा करो। तुम स्वीकार करते हो मैं प्रगाढ़ निद्रा में सोया, गहन निद्रा में मुझे ताजगी अनुभव हो रही है। सिद्ध हुआ कि निद्रा का अनुभव तुम्हारा ही था। अनुभवकर्ता वर्तमान में स्वयं को वक्ता रूप में मान रहा है। अस्तु, इस अहम का सुषुप्ति में भी अस्तित्व होना आवश्यक है। जी हाँ महर्षि, सुषुप्ति में अहम था, फिर यदि उस अवस्था में जगत का भी अस्तित्व था तो क्या अहम ने उस अस्तित्व की साक्षी दी? नहीं। तथापि जगत अपने अस्तित्व की साक्षी अभी तो मुझे दे रहा है महर्षि। यदि मैं उसके अस्तित्व से इनकार भी करूँ तो मैं पत्थर से ठोकर खाकर अपने पैर को घायल कर सकता हूँ। चोट से पत्थर का तथा इस प्रकार संपूर्ण जगत का अस्तित्व सिद्ध हो जाता है। माना पत्थर से पैर में चोट लगी, किंतु क्या पैर कहता है कि पत्थर का अस्तित्व है? नहीं महर्षि, अहम कहता है कि पत्थर का अस्तित्व है।
तो पहले यह जानो कि यह अहम कौन है। यह न देह हो सकता है, न ही मन, जैसा कि हमने पूर्व में विचार किया। यही अहम है जो जागृत स्वप्न सुषुप्ति का अनुभव करता है। उक्त तीनों अवस्थाएँ परिवर्तित अवस्थाएँ हैं जो व्यक्ति को प्रभावित नहीं करती। अनुभव चित्रपट के पट पर आते जाते चित्र हैं। चित्रों का आगमन तथा लोप पट को प्रभावित नहीं करता। इसी प्रकार एक के बाद दूसरी अवस्था इन तीनों में से आती जाती रहती है, तथापि वे आत्मा को प्रभावित नहीं करती। जागृत तथा स्वप्न अवस्थाएँ मन की सृष्टि हैं। आत्मा में ही ये सब समाहित हैं। यह ज्ञान कि आत्मा अपनी पूर्णावस्था में आनंद युक्त है, आत्म साक्षात्कार है। इसका उपयोग पूर्णता की उपलब्धि और इस प्रकार सुख की उपलब्धि में है। तो क्या आत्म साक्षात्कार की अवस्था में रहना पूर्ण सुख की अवस्था है? यदि व्यक्ति जगत के सुख हेतु कोई योगदान न देता हो, व्यक्ति किस प्रकार सुखी हो सकता है? जो स्पेन में, चीन में युद्ध चल रहा हो, क्या जगत की सेवा किए बिना आत्म साक्षात्कार में रमण स्वार्थपरता नहीं है महर्षि? तुम्हें यह संकेत किया गया था कि आत्मा संपूर्ण जगत को स्वयं में समाविष्ट किए हुए है तथा जगत से परे भी वह है। जगत आत्मा से पृथक अस्तित्व नहीं रखता। ऐसी आत्मा का साक्षात्कार यदि स्वार्थपरता है तो इस स्वार्थपरता में सर्व जगत समाहित होगा, इसमें कुछ भी लांछनीय नहीं है। तो आत्मज्ञानी व्यक्ति क्या अनात्मज्ञानी व्यक्ति के समान ही जीवन यापन नहीं करता? सत्य है, किंतु अंतर यह है कि आत्मज्ञानी जगत को आत्मा से पृथक नहीं मानता। वह ज्ञान एवं परिपूर्णता जनित आंतरिक आनंद से समृद्ध होता है, जबकि अनात्मज्ञानी जगत को पृथक मानकर अपूर्णता एवं क्लेश से पीड़ित रहता है। अन्यथा उनके भौतिक कार्यकलाप सब समान होते हैं। तो आत्मा को उपलब्ध करने वाला व्यक्ति भी अन्य वर्ग के व्यक्ति के समान यह जानता है कि यह संसार में युद्धों का आविर्भाव होता है? हाँ, बिल्कुल जानता है। तो फिर उसके लिए सुखी होना किस प्रकार संभव है? क्या अग्निकांड अथवा ज्वार की दृश्यावली से चित्रपट पर प्रभाव पड़ता है? आत्मा के संबंध में भी ऐसी ही तो स्थिति है।
मैं देह अथवा मन हूँ, यह भाव इतना गहन है कि अन्य प्रकार से आश्वस्त हो जाने पर भी इससे निवृत्त होना कठिन है। स्वप्न दर्शन के पश्चात जागृत होने पर स्वप्न की अवास्तविकता का ज्ञान हो जाता है। इस प्रकार प्रत्येक अवस्था अन्य अवस्था का निषेध कर देती है। सिद्ध हुआ कि अवस्थाएं दृष्टा के क्षेत्र में घट रहे परिवर्तन हैं अथवा आत्मा के सीमा क्षेत्र में घट रही स्थूल दृश्यावली है तथा आत्मा अविच्छिन्न है और परिवर्तनों से अप्रभावित है। जिस प्रकार जागृति, स्वप्न तथा सुषुप्ति की अवस्थाएं दृश्यावली मात्र हैं, उसी प्रकार जीवन, विकास और मृत्यु आत्मा के क्षेत्र में घटित दृश्यावली मात्र हैं और आत्मा सतत अविच्छिन्न और इन परिवर्तनों से अछूती रहती है। जन्म मरण भी भाव मात्र है, उनकी संगति देह अथवा मन से है। आत्मा का अस्तित्व इस देह के जन्म के पूर्व भी था तथा देहपात के पश्चात भी रहेगा। क्रमानुसार योनियों की श्रृंखला के विषय में भी यही जानो, आत्मा नश्वर नहीं है, दृश्य जगत परिवर्तनशील है तथा नश्वर प्रतीत होता है। मृत्यु का भय देह का ही है, आत्मा के लिए कोई मृत्यु नहीं। अज्ञान के कारण ही यह भय है। साक्षात्कार का अर्थ है आत्मा की पूर्णता तथा शाश्वतता का पूर्ण ज्ञान। नश्वरता विचार मात्र है तथा दुख का कारण है। आत्मा की अविनश्वरता की अनुभूति द्वारा ही तुम इस भय से मुक्त हो सकते हो।